एक साल का कोई मॉन्यूमेंट जो बनाया है वो उतनी जल्दी ढलता भी है। जो स्टेबल विक्ट्रीज होती हैं, फाउंडेशन जो आप स्टेबल बनाओगे, बहुत बड़ा बिजनेस क्रिएट करने का, वो मैं गैरी, गैरी वेनरचक इतनी बार बोल चुका होता है कि आपको मिलियनर बनना है, आप ये छोड़ना बंद कर दो कि मैं अभी बन जाऊंगा, एक साल में बन जाऊंगा, दो साल में कैसे बन जाऊंगा, दस साल सोचो। नमस्ते भाई, नमस्ते भैया जी, नमस्ते बहन जी, कैसी हैं दोनों? चाहे आप बाईस साल के भी हो, आप एक बहन जी हो और आप एक भाई जी हो आज, ठीक है। थोड़ा सा अपनी आइडेंटिटी को एक दूसरी जगह पे डाल के फील करो, बहन जी होके कैसा फील होता है, भैया जी बन के कैसा फील होता है। नमस्ते करो, अच्छा बढ़िया सांडे का तेल लगाओ अपने बालों में, उसको काढ़ो और पलट के नमस्ते कर दो कम से कम, ठीक है। तो this guy wants to build a hospital in his town. ये बहुत बढ़िया प्रॉब्लम आई है, बहुत ही यूनिक प्रॉब्लम, बहुत ही अलग तरह की प्रॉब्लम है। मैं आपकी कोई प्रॉब्लम है, Instagram पे जाओ, Instagram पे जाओ, @mensutra, अपनी प्रॉब्लम भेजो। दूसरी चीज़ क्या करनी है आपको, Rudest Book Ever, ठीक है, इसको खरीदना है, नालायक इंसान, समझ रहे हो, खरीदना है, डाउनलोड नहीं मारना। अरे भाई लेकिन भाई ये तो है ना, नहीं भाई खरीद लो, उसमें कुछ चला नहीं जाएगा, भाई का थोड़ा सा फायदा होगा बस, और कुछ नहीं, थोड़ा सा तसल्ली मिलेगी, किताब लिखी, मेहनत करी उसमें। तो हम बात करने वाले हैं इस लड़के की, यार बड़ा ही नोबल इंसान है, बहुत ही दिल में दिलदारी है इस इंसान के। इसको एक hospital बनाना है, कार्डियक सर्जरी का जो hospital या जो भी जहाँ पे अवेलेबल है वो है तुम्हारा टू हंड्रेड किलोमीटर्स अवे, जो भी इसका टाउन है या कस्बा यानी हो गया, उससे दो सौ किलोमीटर लोगों को ट्रैवल करना पड़ता है। तो इस इंसान का ये खुद डॉक्टर बनना चाहता है या बना हुआ है। यहाँ पे हम बात करें एक सपने की, ठीक है। तो हम यहाँ पे कुल मिला के मैं यहाँ पे ये नहीं कहूँगा hospital कैसे बनाते हैं एग्जैक्टली, फर्स्ट स्टेप ये है, सेकंड स्टेप ये है, नहीं दोस्त, हम बात कर रहे हैं एक सपने की। सपने को साकार करने के लिए आपको obsessive होना पड़ेगा, टू बी वेरी ऑनेस्ट। सपने पैसिव फैशन में कि बस हम्म, नहीं हो पाते, क्योंकि अभी let's say तुम अभी स्कूल में हो, यानी कि मेडिकल स्कूल में हो या जहां पे भी हो, तुम्हारी लाइफ में अगर सिंपल मैं लाइन ड्रॉ करूं, टाइम लाइन तुम्हारी जिंदगी की, तुम let's say अभी हो अट्ठारह या उन्नीस या बीस के, ठीक है, इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस पैंतीस में जाके तुम्हें hospital let's say खड़ा कर पाओगे। पैंतीस भी मैंने बहुत जल्दी बोल दिया, अब तुम्हें थोड़ा सा होता है रियलिटी अभी आई हो तो तुम कहोगे पैंतीस, पाँच साल और जोड़ लो चालीस, बीस से चालीस के बीच में हो गया बीस साल। अब पाँच सेकंड के लिए विजुअलाइज करो बीस साल में तुम्हारी ज़िंदगी में कितने सारे एक्सपीरियंसेस होने वाले हैं, जो कि तुम्हारी अगर एक इमोशनल टाइमलाइन जा रही है वो यूं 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 जाएगी, बहुत हाइटेंड पे जाएगी, फिर एकदम बीच में let's say कर लो पीसफुल है तुम्हारी मेंटल स्टेट, तो एक्सटैटिकनेस, एक्सटैटिक फील कर रहे हो और फिर एकदम डाउनफुल कर, फील कर रहे हो, होता रहेगा।
बहुत कुछ होगा, बहुत सारी लाइफ एक्सपीरियंसेस होंगे, चेंजेस होंगे जिनकी वजह से हो सकता है तुम्हें नए ऑप्शंस मिलें। फिर तुम्हें यह भी कंसिडर करना है कि तुम्हारा दिमाग बदलेगा। अभी तुम एक तरह से सोचते हो, 25 में हो सकता है तुम पैसे को लेकर थोड़ा सा वो हो जाए, या फिर तुम्हारे अंदर एनवी आ जाए, फिर तुम किसी ऐसे इंसान से मिल लो जो कि अपनी लाइफ में उसने ये डिसीजंस लिए और वो आज इतना रुपये कमा रहा है, और वो तुम्हें सडनली फैसिनेटिंग लगने लग जाए कि यार ये मैं भी कर सकता हूँ यार, ये तो hospital हॉस्पिटल बनाने छोड़ा था, छोड़ो उसको, ये करते हैं। समझ लो ना, जिसे हम कहते हैं इन्फ्लुएंस। तुम्हारे एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस तुम्हें अपनी लाइफ में कहाँ कहाँ लेके जाए तुम नहीं बता सकते। इसीलिए एक जगह पे डटे रहने के लिए obsessiveness चाहिए, बिकॉज वो बाकी जितने भी इन्फ्लुएंसेज और अप्स एंड डाउन्स है उसमें तुम्हें कांस्टेंट रखता है तुम्हारा पर्पस, तुम्हारा गोल। अगर तुम 100% डिसाइड करके बैठे हो भाई ये तो मुझे करना ही करना है, बाकी चीजों को जो लाइफ में हो रही है उनको मैं एडजस्ट करूंगा इसके अकॉर्डिंग, तब तक तभी कर पाओगे। मेरा कहने का मतलब यह है, जब तक ये नहीं करोगे तब तक नहीं होगा वो, और तुम डिस्ट्रैक्ट भी हो जाओगे। तो तुम्हें पहली चीज तो ये हो गई, सपना ऐसे साकार होता है, असली सपना। तुम्हारा सपना चाहे कितना नोबल हो, चाहे कितना तुम्हारा ग्रीड से भी भरा हो, मैं यहाँ पे जज नहीं कर रहा किसी को, हो सकता है कोई कहे मेरे को मल्टी मिलियनर बनना है भाई, लेकिन तुम्हें obsessive होना पड़ेगा। ये तुम्हें कोबी ब्रायंट से लेके माइकल जॉर्डन से लेके माइक टाइसन से लेके तुम कोई भी बड़ा भयंकर यू नो सक्सेसफुल इंसान देख लो जो कि अपनी फील्ड में बहुत ऊपर गया है, आपने बहुत तगड़े तरह से achieve किया है, वो यही बात बोलेगा कि आपकी, आपको वैसे देखना पड़ेगा एक टनल विजन में, ठीक है। दूसरी चीज आती है यहाँ पे दोस्त, तुम जब ऐसे देखते हो तो फिर तुम अपने लाइफ में डाउट खत्म कर देते हो। जब डाउट खत्म कर देते हो फिर तुम्हारे अंदर एक नीड आती है research करने की, बिकॉज चीज करनी है वो एक थॉट है, चीज कैसे होती है ये एक दूसरा थॉट है। ये करना है, ठीक है, कैसे होगा, जो अपने दिमाग में सोच के बैठे हो पिक्चर में ऐसे होता है वैसे तो हो नहीं जाएगा। रियलिटी बिल्कुल भी डिफरेंट तरीके से गवर्न करती है जैसे तुम्हारी मूवियां नहीं करती, राइट। तो तुम्हें रियलिटी में हो सकता है पार्टनरशिप में करो तुम, हो सकता है तुम पहले तुम्हारा क्लिनिक खोलो, फिर नर्सिंग होम खोलो, फिर उसको धीरे धीरे ऐसे बहुत सारे डॉक्टर्स करते हैं यू नो कस्बों में तो स्पेशली, या छोटे शहरों में या फिर नॉर्मल शहरों में भी यू नो पहले वो खोलते हैं, over the period of time बहुत ज़्यादा फिर वो hospital में उसको कर, वो कर देते हैं। तुमने देखा होगा बहुत सारे लोगों को करते हुए। तो तुम्हें उसके लिए पढ़ाई करनी पड़ेगी, हो सकता है लोगों को अपने साथ लाना पड़ेगा। तो तुम्हें इस हिसाब से अपनी लाइफ को प्रिपेयर करना है कि मेरा जो डेस्टिनेशन है, अपनी लाइफ को मैं ऐसे लीड करूं कि मैं पहले से ही नेविगेट कर रहा हूं कि मैं वहां तक पहुंच पाऊं, ठीक है। तो तुम्हें इसलिए सेकंड चीज क्या है, कैसे होगा ये भी सीखना है, वो तुम सीख सकते हो। उसमें तुम्हें बात करनी पड़ेगी, बहुत सारे सीनियर डॉक्टर तुम्हारी लाइफ में तुम्हें मिलेंगे जो तुम्हें बता सकते हैं हाँ तुम ऐसे कर सकते हो, इसको ऐसे हो सकता है, इसमें ये प्रॉब्लम्स आएंगी, इसमें वो प्रॉब्लम्स आएंगी, सरकार की ये हो सकता है प्रॉब्लम आ जाए, ऐसा hospital बनाने में ये प्रॉब्लम हो, प्रॉफिटेबल ना हो, बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकता है यार क्योंकि तुम सुपर स्पेशलिटी hospital तो खोलना चाहते हो लेकिन वो प्राइवेट बिजनेस होगा तो वो भैया उसमें प्रॉफिट नहीं होगा, तो फिर लोग काम कैसे करेंगे, तुम सैलरी कैसे दोगे, तुम समझ रहे हो ना, हजारों इंपेडिमेंट्स आएंगे, तो वो तुम्हें आर एन डी करना पड़ेगा, research एंड development तुम्हें खुद से बैठे करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, ताकि एक ऐसा मॉडल डेवलप कर पाओ जो कि फीजिबल हो तुम्हें एक ऐसे चीज़ को रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए। तो दोस्त, कोई भी चीज़ यहाँ पे हो सकता है, कोई इंसान हो जिसकी लाइफ में कोई भी ड्रीम हो दोस्त, तुम ये चीज़ हो सकता है इससे तुम्हें थोड़ा सा पर्सपेक्टिव मिला हो। Obsessiveness is necessary, tunnel vision चाहिए आपको और डेडिकेट करना पड़ेगा दिमाग में फॉर ट्वेंटी ईयर्स एटलीस्ट। ये मैं नहीं कह रहा, ये गैरी वेनरचक तक कहता है। स्टेबल गेम जो होते हैं लाइफ के, बड़ी विक्ट्रीज जो होती हैं वो दोस्त एक दिन या एक साल की नहीं होती। एक साल का कोई मॉन्यूमेंट जो बनाया है वो उतनी जल्दी ढलता भी है। जो स्टेबल विक्ट्रीज होती हैं, फाउंडेशन जो आप स्टेबल बनाओगे बहुत बड़ा बिजनेस क्रिएट करने का, वो मैं गैरी, गैरी वेनरचक इतनी बार बोल चुका होता है कि आपको मिलियनर बनना है, आप ये छोड़ना बंद कर दो कि मैं अभी बन जाऊंगा, एक साल में बन जाऊंगा, दो साल में कैसे बन जाऊंगा। दस साल सोचो। अगर एक्चुअल में आपको करना है तो आप आराम से काम करना पड़ेगा, आपको दबा के काम करना पड़ेगा, लेकिन इतनी जल्दी नहीं मिल जाएगा जो आप चाहते हो लाइफ में। कुछ लोगों को मिल जाता है, प्लीज़ मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मैं जनरल लाइफ में बात कर रहा हूँ। जनरली लाइफ ऐसे ही वर्क करती है। जो चीज़ें आप सोच रहे हो, जितनी बड़ी चीज़ है उसको उतना टाइम लगेगा और उस पर उतना ही आपको ऑब्सेसिवली देखना पड़ेगा, घुसना पड़ेगा। सिंपल, अगर आप माइकल जॉर्डन की जो डॉक्यूमेंट्री अगर आप वो देख रहे हो, आपको दिखता है वो इंसान घुसा हुआ था, उसकी ज़िंदगी डेडिकेटेड थी और कुछ था ही नहीं, और कुछ था ही नहीं। वो विजन चाहिए आपको उस लेवल पे achieve मारने का। सो आपका लेवल क्या है, आपको उसी हिसाब से अवेयर भी रहना पड़ेगा कि मेरा खुद का पहले कैसा होगा और मैं कहाँ पे हूँ, what am I doing. So आपको अपना पूरा बिहेवियर, टाइम, अपने दिन का रूटीन, माइंडसेट सब कैटलॉग करना पड़ेगा उस हिसाब से और मिटिगेट करना पड़ेगा कि आप वहां पे पहुंच पाओ। ठीक है?